सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और क्लिक करें बेल आइकॉन को हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने कुकिंग चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको Kalmi Tikka बनाने का तरीका सिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले आपने हमेशा की तरह मेरी वीडियोस को लाइक करना है, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना है और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। और आज मैंने आपके साथ एक बात शेयर करनी है, वो ये कि हमने एक new vlogging channel Rana Adeel Ahmed के नाम से स्टार्ट किया है, जिसका लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और आप वीडियोस के लास्ट पर भी इसका लिंक देख सकते हैं। जिस तरह आपने मेरे इस कुकिंग चैनल को सपोर्ट किया, इस तरह मेरे उस चैनल को भी सपोर्ट करें। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि Kalmi Tikka किस तरह बनाते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि मैंने मार्केट का कोई भी मसाला इस्तेमाल नहीं किया। मैं सिर्फ और सिर्फ घर के प्योर मसाले इस्तेमाल करूंगी और यकीन करें इससे ये बहुत ही टेस्टी बनता है। लेकिन अगर आप मार्केट का जो कोई भी अच्छी कंपनी का Tikka मसाला इस्तेमाल करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। चलिए आप देखते हैं कि कौन से इंग्रेडिएंट दरकार होंगे। इसके लिए मैंने लेग पीस लिए हैं, ये आप देख सकते हैं कि सारे जो हैं वो लेग पीसेस ही हैं। इसके बाद ये मैंने चाट मसाला लिया है एक चम्मच, सूखा धनिया पाउडर एक चम्मच, सुर्ख मिर्च पाउडर एक चम्मच, नमक आधा चम्मच, आप इसको हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल करें। गरम मसाला पाउडर मैंने आधा चम्मच, काली मिर्च आधा चम्मच, हल्दी आधा चम्मच। इसके साथ दही जो है वो मैंने एक प्याली इस्तेमाल की है और थोड़ा सा नींबू का रस इस्तेमाल करेंगे। चलिए अब इस सब Chicken को मैरिनेट करते हैं। मैंने एक ये खुला बर्तन लिया है, पैन। अब इसके अंदर मैं सबसे पहले दही शामिल करूंगी, काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, चाट मसाला पाउडर, गरम मसाला, सूखा धनिया पिसा हुआ, सुर्ख मिर्च और नमक। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, ये लेमन का रस, इसी तरह मैं सारे नींबू का रस शामिल कर दूंगी। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे।
अच्छा, थोड़ी सी जो है वो दही मैं और शामिल करूंगी ताकि इसकी जो है वो अच्छा सी पेस्ट बन जाए। अब जो हमारा दही है वो तैयार हो गया है। अब मैं इसको मैरिनेट करूंगी। ये मैंने अब अच्छे से मिक्स कर लिया दही में सारे मसाले। अब मैं इसके अंदर जो Chicken पीसेस हैं इसको शामिल करूंगी। इसको अब हम अच्छे से जो है वो मैरिनेट कर लेंगे। अब इसको हम तीन से चार घंटे के लिए, बेहतर रिजल्ट के लिए हम इसको पूरी रात जो है वो मसाला लगाकर छोड़ देंगे। जब ये मैरिनेट हो जाएगा तीन से चार घंटे बाद, तब हम इसको सीखों पर लगाकर बारबेक्यू एंजॉय करेंगे।
अब ये जी हम Kalmi Tikka बनाने लगे हैं। Kalmi Tikka के अंदर ये पूरा जो लेग का है वो पीस होता है, सिर्फ लेग के होते हैं। ये अब मैं लगाने लगा हूँ। आपने इसे लंबे रुख की इस तरह आपने लगाना है। ये एक्चुअली मुझे मैंने गलत लगा दिया। ये देखें, ये आपने इस तरह लगाने हैं ताकि ये ऊपर से, ताकि ये लटके ना ऊपर से।
इसी तरह अब हम सारों को तैयार कर लेंगे।
सलाम फरीद भाई, क्या हाल चाल है? अब जी ये हमारा Kalmi Tikka जो है वो बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है।
नहीं, मैं ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਹੋਵੇਗੀ ਬਾਰਬੀਕਿਊ ਵੈਸੇ ਓਰੀਜਨਲ ਬਾਰਬੀਕਿਊ ਬਣਾਵਾ।
अब अब इसे डिश आउट करेंगे जी और खाएंगे। उम्मीद करते हैं हमारी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। फिर एक नई रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हो गए। तब तक हमें इजाज़त दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।